Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको डबल लेयर western top बनाना बताऊंगी। ये मैंने दो मीटर रेयन का फैब्रिक लिया है। तो सबसे पहले हम फैब्रिक को ट्रायंगल शेप में बिछाएंगे। जो मेरी साइड है वो फैब्रिक की बंद वाली साइड है। अभी ऊपर से हम शोल्डर के लिए साढ़े पाँच इंच पर निशान लगाएंगे। शोल्डर के लिए हमें साढ़े पाँच इंच पर निशान लगाना है और एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। अभी उसके नीचे हम एक साढ़े पाँच इंच पर निशान लगाते हुए पहले लाइन ड्रॉ कर लेंगे। उसके बाद जो हमने साढ़े पाँच इंच पर निशान लगाया है बिल्कुल उसी के नीचे हमें साढ़े पाँच इंच पर आर्म होल के लिए निशान लगाना है और एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। जितना हमने शोल्डर लिया है उतना ही हमें आर्म होल भी लेना है। अभी यहाँ से हम चेस्ट का मेजरमेंट लेंगे। तो चेस्ट आपकी जो भी हो उसे डिवाइड बाय फोर करके उसमें एक इंच ऐड करना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो हमें एक इंच का ही सिलाई मार्जिन छोड़ना है। और बैक आर्म होल के लिए मैं डेढ़ इंच पर निशान लगाऊंगी और फ्रंट आर्म होल के लिए एक इंच पर निशान लगाऊंगी और दोनों निशानों पर हमें राउंड शेप ड्रॉ कर देना है। अभी हम इसकी लंबाई के लिए निशान लगाएंगे। तो इसकी लंबाई मैं अठारह इंच रख रही हूँ, तो हमें अठारह इंच पर निशान लगाना है। तो पूरे राउंड पार्ट में हमें अठारह इंच पर निशान लगाते जाना है और एक राउंड शेप ड्रॉ कर लेना है। तो इस तरह से हमें राउंड शेप ड्रॉ कर देना है। अभी गले की चौड़ाई के लिए हमें ढाई इंच पर निशान लगाना है। गले की चौड़ाई हमें ढाई इंच ही लेनी है और गले की लंबाई के लिए हम तीन इंच पर निशान लगाएंगे। हम इसमें फ्रंट और बैक का नेक सेम ही रखने वाले हैं और तीन इंच पर निशान लगाते हुए हम इसमें राउंड शेप ड्रॉ कर देंगे। अभी हमें इसकी कटिंग कर लेनी है, तो हम सिर्फ बैक का आर्म होल ही कट करेंगे। तो ये देखिए मैंने इसकी कटिंग कर ली है और ये दो पीस है फ्रंट और बैक के लिए। अभी ऐसे ही दो पीस हमें और कट करने हैं। तो जो हमारा बचा हुआ फैब्रिक है उसे भी हम ट्रायंगल शेप में बिछाएंगे। तो पहले फैब्रिक को डबल फोल्ड करना है, उसके बाद हम इसे ट्रायंगल शेप में बिछाएंगे। जो मेरी साइड है वो बंद वाली साइड है और जो दूसरी साइड है वो खुली वाली साइड है। तो इस तरह से फैब्रिक को मैंने फोर फोल्ड में ट्रायंगल शेप में बिछाया हुआ है। अभी जो पहले वाला पार्ट हमने कट किया था उसे हमें इसके ऊपर रखना है। बंद वाली साइड की तरफ से बंद वाली साइड ही होनी चाहिए। अभी हम इसे एज it is ऐसे ही ड्रॉ कर लेंगे ऊपर की तरफ से। इसकी नेकलाइन और आर्म होल को हमें सेम ही ड्रॉ कर देना है। और इसकी लंबाई हम बीस इंच रखेंगे। आप चाहे तो इसकी लंबाई बढ़ा भी सकते हैं। बीस से बाईस इंच तक इसकी लंबाई हमें रखनी है।
तो पूरे राउंड में हम 20 इंच पर निशान लगाते जाएंगे और राउंड शेप ड्रॉ कर लेंगे। अगर आपकी फैब्रिक की लंबाई ज़्यादा है तो आप ज़्यादा भी रख सकते हैं। और नीचे की तरफ से हम राउंड शेप ड्रॉ कर लेंगे। नीचे की तरफ से हमें इसमें राउंड शेप ड्रॉ कर लेना है। अभी हम ऊपर का पार्ट हटा देंगे और इसकी कटिंग कर लेंगे। जैसे हमने ड्रॉ किया है बिल्कुल वैसे ही हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। तो ये देखिए मैंने इसकी कटिंग कर ली है और ये दूसरे दो पार्ट है फ्रंट और बैक के लिए। इस तरह से हमें चार पार्ट कट करने हैं फ्रंट और बैक के लिए। अभी जो दोनों छोटे वाले पार्ट है उसके हम शोल्डर जॉइंट कर लेंगे। तो एक पार्ट के ऊपर दूसरा पार्ट हमें उल्टा रखना है और इसके शोल्डर जॉइंट कर लेने हैं। इसी तरह से जो दोनों बड़े वाले पार्ट है उसके भी हम इसी तरह से शोल्डर जॉइंट कर लेंगे। तो दोनों पार्ट्स के हमें अलग-अलग शोल्डर जॉइंट करने हैं। तो ये देखिए मैंने शोल्डर जॉइंट कर लिए हैं दोनों ही पार्ट्स के। अभी हमें क्या करना है, जो बड़ा वाला पार्ट है उसे हमें सीधा रखना है और उसके ऊपर जो हमारा छोटा वाला पार्ट है उसे हमें उल्टा रखना है। तो दोनों को हमें शोल्डर से शोल्डर मिलाते हुए रखना है और दोनों की सीधी साइड अंदर की तरफ होनी चाहिए। तो दोनों शोल्डर के एक दूसरे के ऊपर मिलाते हुए पहले हम इसे पिन से सिक्योर कर लेंगे ताकि हमें सिलाई लगाने में आसानी हो। तो पूरे नेकलाइन के ऊपर हमें पिन अटैच कर देनी है। हमारा जो राउंड वाला गले का पार्ट है उसके ऊपर ही हमें पिन अटैच कर देनी है। ध्यान रहे दोनों की सीधी साइड अंदर की तरफ होनी चाहिए। अभी पूरे गले के ऊपर हम सिलाई लगाएंगे, यानी कि राउंड पार्ट में हमें सिलाई लगानी है तो दोनों साइड के शोल्डर अंदर की तरफ होने चाहिए। पूरे नेकलाइन पर हमें सिलाई लगा देनी है। तो ये देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा दी है। अभी हम इसमें छोटे-छोटे कट लगाएंगे। पूरे राउंड में हमें कट लगा देने हैं। अभी जो हमने सिलाई लगाई है तो जो हमारा छोटा वाला पार्ट है उसे हमें इस नेकलाइन के अंदर डाल देना है। पूरा जो हमारा छोटा वाला पार्ट है उसे हमें नेकलाइन के अंदर डाल देना है। दोनों साइड से हम इस पार्ट को अंदर की तरफ डाल लेंगे और इसे सीधा कर लेंगे। और सीधा करने के बाद जो हमारा नेकलाइन है उसके ऊपर हमें कवर सिलाई लगा देनी है। अच्छे से हमें इसे सेट करते हुए इसके ऊपर हमें कवर सिलाई लगा देनी है। तो ये देखिए मैंने इसमें कवर सिलाई लगा दी है। अभी हम इसके आर्म होल में फिनिशिंग देंगे। तो बहुत ही आसान तरीका मैं आपको बताती हूँ आर्म होल को फिनिशिंग देने का। तो सबसे पहले जो हमने शोल्डर ज्वाइंट किए हैं, एक साइड के शोल्डर को ही हमें खोलना है, तो सीधी साइड ऊपर की तरफ होनी चाहिए। ये देखिए इस तरह से हमने इसमें सिलाई लगाई है। अभी इसकी सीधी साइड ऊपर की तरफ होनी चाहिए और जो दूसरी साइड का आर्म होल है उसे हम इसके अंदर डाल लेंगे। एक साइड का शोल्डर हमें पूरा खोल लेना है और दूसरी साइड का जो शोल्डर यानी कि आर्म होल है उसे हमें इसके अंदर डाल लेना है। उसके बाद हम इसे लॉक कर लेंगे, यानी कि दोनों आर्म होल को मिला देंगे।
दोनों आर्म होल को मिलाते हुए पहले हम इसमें पिन्स अटैच करेंगे। तो दोनों शोल्डर को अच्छे से मिलाना है और इसके ऊपर हमें पिन्स अटैच कर देनी है। तो पूरे आर्म होल के ऊपर हम पिन्स अटैच कर लेंगे। एक साइड का जो आर्म होल है उसे हमें खोलते हुए दूसरी साइड के आर्म होल को इसके अंदर डाल लेना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। तो ये देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा दी है। अभी हम इसमें भी छोटे-छोटे कट लगाएंगे। अभी जो हमने अंदर पार्ट डाला हुआ है उसे हमें खींचते हुए बाहर निकाल लेना है। तो जो भी हमारा अंदर का पार्ट है उसे हमें अच्छे से खींचते हुए बाहर की तरफ निकाल लेना है। अच्छे से आप इसे फिनिशिंग के साथ खींचिएगा तो ये खींचने पर पूरा बाहर की तरफ निकल कर आएगा। और इस तरह से एक साइड का आर्म होल हमारा जॉइंट हो चुका है बहुत ही फिनिशिंग के साथ। इसमें आपको अलग से पट्टी जॉइंट करने की भी ज़रूरत नहीं होगी। और ये दोनों साइड से कितनी फिनिशिंग से नज़र आ रहा है आप देख सकते हैं। दोनों ही साइड से इसकी फिनिशिंग बहुत अच्छे से नज़र आती है। अभी हम दूसरी साइड के आर्म होल को फिनिशिंग देंगे। तो जिस तरह से हमने पहले वाला आर्म होल खोल के रखा था बिल्कुल वैसे ही हमें दूसरे वाले आर्म होल को भी खोल के रखना है सीधी साइड से ही। उसके बाद जो हमारा दूसरी साइड का आर्म होल है जो हमने अभी फिनिशिंग दी है उसे हमें इसके अंदर डाल लेना है। तो पहले वाले आर्म होल को खोल देना है और इसके अंदर हमें दूसरी साइड के आर्म होल को डाल लेना है। तो दोनों शोल्डर से शोल्डर मिलाते हुए हम इसे लॉक कर लेंगे और इसके ऊपर भी हम पिन्स अटैच कर लेंगे। पूरे आर्म होल के ऊपर हमें पिन्स अटैच कर लेनी है ताकि हमें सिलाई लगाने में आसानी हो। और इस तरह से ये दोनों ही साइड के आर्म होल बहुत ही फिनिशिंग से बैठ जाएंगे और आपको इसमें अलग से पट्टी भी जॉइंट नहीं करनी पड़ेगी। अभी हम इसमें सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा दी है। अभी हम इसमें छोटे-छोटे कट लगाएंगे। तो कट लगाते वक्त ध्यान रहे आपकी सिलाई नहीं कटनी चाहिए। उसके बाद जो अंदर का फैब्रिक है उसे भी हम बाहर निकाल लेंगे। जो हमने अंदर फैब्रिक डाला हुआ है उसे हमें बाहर निकाल लेना है। अच्छे से फैब्रिक को खींचते हुए हमें इसे बाहर निकाल लेना है। तो ये देखिए दूसरी साइड का आर्म होल ही बहुत ही फिनिशिंग से बैठ चुका है और ये दोनों ही साइड से बहुत ही फिनिशिंग से नज़र आ रहा है। आप देख सकते हैं दोनों साइड से इसकी फिनिशिंग कैसी नज़र आ रही है। अभी हमें इसके ऊपर कवर सिलाई लगा देनी है दोनों ही साइड के आर्म होल के ऊपर। तो ये देखिए मैंने इसमें कवर सिलाई लगा दी है दोनों साइड से।
और ये कुछ इस तरह से नज़र आएगा। और ये छोटे वाला पार्ट ऊपर की तरफ आएगा और बड़ा वाला पार्ट नीचे की तरफ आएगा। अभी हम इसकी साइड से फिटिंग करेंगे। तो ये जो हमारे दोनों छोटे वाले पार्ट है जो ऊपर की तरफ है, उसे हमें दोनों को एक दूसरे से मिलाना है। पहले हम दोनों छोटे वाले पार्ट्स को एक दूसरे के साथ मिलाएंगे। सीधी साइड से ही हमें इसे मिलाना है। उसके बाद हम दोनों को अच्छे से मिलाएंगे। तो छोटे वाला पार्ट जो ऊपर की तरफ है उसमें हमें सिलाई लगानी है। जो बड़ा वाला पार्ट है उसके आधे तक ही हम इसमें सिलाई लगाएंगे। तो जो हमारा छोटा वाला पार्ट है उसमें पूरे में हमें सिलाई लगानी है और जो बड़ा वाला पार्ट है उसके आधे तक ही हम सिलाई लगाएंगे। और इसी तरह से दूसरी साइड से भी हम छोटे वाले पार्ट से लेकर बड़े वाले पार्ट के आधे तक हम इसमें सिलाई लगाएंगे। पहले हम छोटे वाले पार्ट से सिलाई स्टार्ट करेंगे और जो बड़ा वाला पार्ट है उसके आधे तक हम सिलाई लगाएंगे। तो ये देखिए मैंने सिलाई लगा दी है, दोनों ही साइड से मैंने इसमें सिलाई लगा दी है। अभी जो हमारा बड़ा वाला पार्ट जो नीचे की तरफ से खुला है उसे हम सीधी साइड से सिलाई लगाएंगे। तो इसे हमें पहले सीधी साइड पे टर्न करना है। जिस तरह से आप वीडियो में देख सकते हैं बिल्कुल उसी तरह से हम इसमें सीधी साइड से सिलाई लगाएंगे। पहले जो हमने छोटे वाले पार्ट में सिलाई लगाई थी उससे उल्टी साइड पर हमें ये सिलाई लगानी है। तो जितना भी हमारा खुला हुआ पार्ट है उसकी उल्टी साइड पर हम इसमें सिलाई लगाएंगे। और इसी तरह से दूसरी साइड का भी जो खुला हुआ पार्ट है उसे भी हम उल्टी साइड से सिलाई लगाएंगे। तो जितना भी हमारा खुला हुआ पार्ट है उसे हमें उल्टी साइड से ही सिलाई लगानी है। तो इसके ऊपर छोटे वाला पार्ट आएगा तो ये बिल्कुल फिनिशिंग से सिलाई आ जाएगी। तो ये देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा दी है और जो हमने सिलाई लगाई है वो अंदर की तरफ चली जाएगी और इसके ऊपर हमारा छोटे वाला पार्ट आ जाएगा। इसीलिए ये हमें इस तरह से इसकी फिटिंग करनी होती है। तो ये जो सिलाई है वो अंदर से कवर अप हो जाएगी। दोनों ही साइड से आप इसकी सिलाई देख सकते हैं। जो उल्टी साइड से हमने सिलाई लगाई थी वो अंदर की तरफ से कवर अप हो जाएगी। अभी जो दोनों पार्ट्स की बॉर्डर है उसमें हमें स्टिच करवानी होगी। स्टिच करवाने पर ही इसका घेरा बहुत ही अच्छे से नज़र आता है। अगर आप चाहें तो इसकी बॉर्डर को डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई भी लगा सकते हैं। दोनों ही पार्ट्स की बॉर्डर को, दोनों ही पार्ट्स की बॉर्डर को हमें डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा देनी है। तो अभी तो फ़िलहाल मैंने इसकी बॉर्डर को फोल्ड करते हुए सिलाई लगा दी है, बाद में मैं इसमें स्टिच करवा लूँगी।
अभी इसके फ्रंट पार्ट के ऊपर मैं ये दो बटन्स अटैच करने वाली हूँ डेकोरेशन के लिए। आप चाहे तो कोई पेज भी अटैच कर सकते हैं। और इसी के साथ ये हमारा डबल लेयर western top बनकर रेडी हो चुका है और ये है इसका final look. So friends, I hope आपको आज का ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए।